Hello friends, welcome back to my channel job door. So आज हम आपके लिए एक बहुत ही अच्छा अपडेट लेके आए हैं। तो आज मैं बात करने जा रही हूँ, प्रोफाइल है वर्क फ्रॉम होम की प्रोफाइल, जो आपके लिए एक परमानेंट वर्क फ्रॉम होम भी प्रोफाइल हो सकती है। एंड ये जो प्रोफाइल है आपके लिए एक तरह से जो जॉब है, एक तरह से आपके लिए गवर्नमेंट जॉब भी हो सकती है, क्योंकि मैं बात करने जा रही हूँ, हमारे पास जो न्यू अपडेट है वो है टीसीएस। तो अभी की जो हायरिंग है वो टीसीएस में है, जो आपको पता है टाटा की कंपनी है। तो उसमें क्या कंपनी की रिक्वायरमेंट्स है, कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होनी चाहिए, तो मैं सारी डिटेल्स आपको शेयर करूंगी, आपको प्रॉपर स्क्रीन पे दिखाऊंगी कि क्या क्या कंपनी की रिक्वायरमेंट्स है, कैसे आपको अप्लाई करना है, तो सारी डिटेल्स मैं आपको शेयर करूंगी। बट उससे पहले अगर आप जॉब डोर को फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हो और आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो please like share and subscribe कर दीजिएगा, ताकि आपके पास हमारे ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट आते रहे। और अगर आप कॉलेज में अभी स्टडी कर रहे हैं तो आप अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर सकते हैं, ताकि उनको भी उनकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होने तक एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड हो सके। सो, हम बात कर रहे हैं टीसीएस में। तो ये जो प्रोफाइल है वर्क फ्रॉम होम की प्रोफाइल है। तो इसमें अगर आपको इंग्लिश कम भी आती है, क्योंकि होता है कि हमें इंग्लिश नहीं भी ज्यादा आती है, तो इसमें कोई इंटरव्यू नहीं है। इसमें आपका एक असेसमेंट टेस्ट होगा, उसी के बेस पे आपको शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। तो इसमें आपको जो, अगर आप ग्रेजुएट हो चुके हैं कंप्लीट तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, आप एज ए फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं। ये जो हायरिंग है ये 2024 के लिए हायरिंग कर रहे हैं। तो मैं आपको प्रॉपर स्क्रीन पे दिखाऊंगी। तो
तो आपको ये मेरी स्क्रीन दिखाई दे रही होगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मेंशन कर दूंगी आपको अप्लाई करने के लिए। तो डायरेक्ट आप यहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हैं, कोई थर्ड पार्टी नहीं है कि आपको किसी को चार्ज पे करना है, बिल्कुल फ्री प्लेसमेंट है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, ये देख रहे हैं inviting the graduate 2024 to apply for TCS BPS fresher hiring. जो हमारी प्रोफाइल है वो है प्रोफाइल जो हमारी बीपीएस के लिए ये हायरिंग कर रहे हैं, फ्रेशर के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन आपका बिल्कुल फ्री है, डायरेक्ट आपका सिलेक्शन होगा, कोई इंटरव्यू नहीं होगा। तो यहाँ पे मैं आपको प्रॉपर डिटेल्स दिखाती हूँ, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, registration end date twenty of September 2023। तो इसकी जो रजिस्ट्रेशन की डेट है आज है 16, तो लाइक जो इसकी लास्ट डेट है वो ट्वेंटी ऑफ सितंबर है, तो आप उससे पहले इसे अप्लाई कर लीजिएगा। लास्ट जो डेट रहेगी, जो आपकी टेस्ट की डेट रहेगी वो ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर फ्राइडे होगी। अब हम जानते हैं about TCS BPS hiring for 2024 year of passing graduate. तो TCS BPS is opening is gates for art, commerce and science. Means आप किसी भी स्ट्रीम से हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। मीन्स आपका जो लाइक आप, आप बीए से हैं, आपने बी कॉम कर रहे हैं, बीबीए कर रहे हैं, बीसीए कुछ भी कर रहे हैं, तो आप किसी भी स्ट्रीम से आप अप्लाई कर सकते हो। एंड इसमें जो आपको बताया गया है, इसमें registration for the upcoming TCS वही ट्वेंटी ऑफ सितंबर, जो आपकी रजिस्ट्रेशन की डेट है वो 20 तारीख है। एप्लीकेशन का प्रोसेस क्या होगा इसमें आपको बताइए, मैं आपको बाद में डिटेल्स में बताऊंगी कैसे आपको अप्लाई करना है। Step two, verification personal details. पहले आपको यहाँ पे लॉगिन करना है, लॉगिन करके आपको डिटेल्स फिल करनी है। उसके बाद आपका आधार नंबर हो गया, आपका नेम हो गया जो आपके आधार पे है, plus date of birth as per Aadhaar card, जो आपके आधार कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ है। तो जब आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे तो आप प्लीज़ अच्छे से आप उसको एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना, कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। अगर कोई भी मिस्टेक होती है, कोई भी इनकरेक्ट डिटेल्स आप सबमिट करते हैं, may lead to disqualification of your, तो अगर आप कोई भी इनकरेक्ट डिटेल्स होती है, जैसे इसमें प्रॉपर बताया गया आपका आधार नंबर होना चाहिए, आपका नेम एज पर आधार, जो आपके आधार कार्ड पे आपका नेम है आपका वही नेम होना चाहिए, date of birth as per Aadhaar card, Aadhaar card पे जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वही आपको वहां पे मेंशन करना है। तो कोई भी आप डिटेल्स ऐसी मिस्टेक मत करना जिससे आपका जो फॉर्म है वो डिस्क्वालीफाई आ जाए। तो बहुत आपको अच्छे से रीड करके अच्छे से एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है। Step three, registration apply for TCS BPS hiring process. And इसमें आपको जो बताया गया है, ये मैं आपको बाद में बताऊंगी रजिस्ट्रेशन पे जाके। इंपॉर्टेंट नोट क्या, you must have all your original academic document as applicable. आप जब यहाँ पे फॉर्म फिल करते हैं वहाँ पे जैसे आपकी पर्सनल डिटेल्स हो गई, आपकी अकेडमिक डिटेल्स हो गई, आप अपनी अकेडमिक जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो आपके बिल्कुल ओरिजिनल होनी चाहिए, लाइक स्कैन किए हुए, कोई भी आपका फेक डॉक्यूमेंट्स नहीं होना चाहिए। एंड इसमें आपको T C S does not send job offer and इसमें और भी मैं आपको बताऊंगी। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, फॉर्म फिल करते हुए कुछ आपको समझ नहीं आ रहा है, कुछ भी आपका डाउट है, तो यहाँ पे ये आपको मेल आईडी दी गई है T C S B P S dot support at the rate T C S dot com. आप इन्हें मेल कर सकते हैं। इनका toll free number, helpline number भी है one eight double zero two zero nine three triple one. आप इन्हें हेल्पलाइन नंबर पे कनेक्ट भी कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है फॉर्म फिल करते हुए, कुछ समझ नहीं आ रहा है, तो आप यहाँ पे इन्हें कॉल या ईमेल के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। अब हम जानते हैं टेस्ट की एलिजिबिलिटी क्या है। तो यहाँ पे जो आप full time graduate from B com, B A, जो भी आपकी स्ट्रीम है, 2024 year of passing candidate में अप्लाई, मतलब फुल टाइम आप ग्रेजुएट इसमें किसी भी स्ट्रीम में होने चाहिए, मतलब जो आपका 2024 ईयर में पासिंग हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आपका कोई भी gap like 24 months until highest education, overall academic gap should not be exceed 24 months. 24 महीने, 24 मंथ्स जो है आपके, उससे ज़्यादा आपका गैप नहीं होना चाहिए।
एंड इसमें टेस्ट पैटर्न क्या है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। इसमें the test will have 50 question that have to be answer in 65 minutes, means आपके 50 क्वेश्चंस होंगे जो आपको 65 मिनट्स में सॉर्ट आउट करने हैं। जैसे यहाँ पे आपको दिया न्यूमेरिकल क्वेश्चन कितने होंगे, वर्बली कितने होंगे, रीजनिंग कितने होंगे, तो ये सारे आपको दिए गए हैं। 50 नंबर के आपके क्वेश्चंस होंगे, तो यहाँ पे ये सारे आपको डिटेल्स दी गई है। उसके अलावा यहाँ पे भी ये सारी डिटेल्स आप अच्छे से इसे रीड कर सकते हैं, क्योंकि आपको प्रॉपर डिटेल्स रीड करके ही अप्लाई करना है। बहुत ही बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, तो कोई भी ऐसा पॉइंट फॉर्म फिल करते हुए कोई भी आपसे मिस्टेक ना हो जिससे आपका जो आ, मतलब लाइक आपकी जो प्रोफाइल है, आपके पास इतना बेस्ट ऑप्शन है वर्क फ्रॉम होम का परमानेंट, तो वो आपका डिस्क्वालीफाई हो जाए। तो फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे रजिस्टर now पे क्लिक करना है। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी, वहाँ से आप डायरेक्ट जाके अप्लाई कर सकते हैं। रजिस्टर now पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास दो ऑप्शंस आएंगे, एक IT and BPS. अगर आप IT sector में जॉब सर्च कर रहे हैं तो आप IT पे जाके अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप बीपीएस में कर रहे हैं तो बीपीएस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बीपीएस की फुल फॉर्म क्या होती है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। बिजनेस, आपकी जो बीपीएस की फुल फॉर्म है ये बिजनेस प्रोसेस सर्विसेज, तो यहाँ पे प्रॉपर डिटेल दी गई है, आप यहाँ से इसे रीड भी कर सकते हैं। एंड इसमें यहाँ पे आपका verification of your email ID, जो भी आप या आप ईमेल आईडी अपनी यूज़ करते हैं वो यहाँ पे आप ईमेल आईडी डालोगे, उस पर गेट ओटीपी, ओटीपी आएगा और आपकी वहाँ पे प्रॉपर डिटेल्स ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपका एक एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होगा। एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होगा तो वहाँ पे आपकी जो पर्सनल डिटेल्स होंगी, लाइक आपका नेम, डेट ऑफ बर्थ, सारी डिटेल्स होगी। उसके बाद कुछ आपकी अकेडमिक डिटेल्स होंगी, तो आपको प्रॉपर डिटेल्स अपनी अच्छे से फिल करनी है। जब आपकी सारी डिटेल्स फिल हो जाएगी तो लास्ट में ऑप्शंस आता है आपका कि नियर बाय लोकेशन के लिए। तो अब आप ये बोलोगे कि ये तो वर्क फ्रॉम होम की प्रोफाइल है, बट जो टीसीएस है ये वर्क फ्रॉम होम भी बीपीएस में प्रोवाइड करता है और वर्क फ्रॉम ऑफिस भी प्रोवाइड करता है। तो वहाँ पे ये मत बोला कि मैम आपने तो बोला था कि ये तो वर्क फ्रॉम होम किया, यहाँ पे तो ऑप्शन आ रहा है, तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अपना वहाँ पे लोकेशन चूज़ कर सकते हैं, जो भी आपकी नियर बाई लोकेशन हो, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैंने आपको यहाँ पे प्रॉपर डिटेल्स बताई हैं। इसके अलावा फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और मैंने आपको बताया अगर कोई भी क्वेश्चन है फॉर्म फिल करते हुए तो ये इनकी ईमेल आईडी है, मैं हाईलाइट फिर से कर दे रही हूँ। आप ये ईमेल आईडी है, ये इनका टोल फ्री नंबर है, आप इन्हें डायरेक्ट कनेक्ट भी कर सकते हैं। और अगर आपसे कोई भी अप्लाई करते हो चार्ज बोले, कहीं से भी आपके पास कॉल आती है तो इसका कोई चार्जेस नहीं होता, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई रजिस्ट्रेशन फीस नहीं है, किसी भी साइड का कुछ भी आपको पे नहीं करना, बिल्कुल फ्री प्लेसमेंट है। तो आप अगर जॉब सर्च कर रहे हैं वर्क फ्रॉम होम 2024 के लिए तो टीसीएस हायरिंग कर रहा है, स्टार्ट हो चुकी है, आप अप्लाई कर सकते हैं। तो फटाफट से जाके डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पे जाके आप अप्लाई करिए।
तो ऐसे ही हम आपके लिए और भी लेटेस्ट अपडेट लेके आते रहेंगे। तो अगर आपको जॉब डोर से लेटेस्ट अपडेट मिल रहे हैं तो और आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो please like share and subscribe कर दीजिएगा। एंड कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा। Thank you.